ओहो, जिसका डर था वही हुआ। आखिरकार वही हुआ जो हम लोग सोच रहे थे। जिसका डर था वही हुआ ना। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika U P R P L। और मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी लोग से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, वीडियो को फुल वॉच कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या सही क्या गलत। आज इस वीडियो में कुछ ऐसा होने वाला है जो अभी तक मैं भी अनजान थी, आप भी अनजान थे, मगर मुझे जैसे ही पता चला वैसे मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। कल मैंने वीडियो नहीं डाली थी कोई भी, सॉरी, क्योंकि मेरे के नेट नहीं था। तो चलिए दोस्तों बताती हूँ आगे की बात। तो दोस्तों जैसे आपको मालूम है कि विष्णु राज जेल में है और विष्णु राज जेल है, जेल में है और विष्णु राज का जो केस है वो हाई कोर्ट चला गया है, यानी कि इलाहाबाद से उसकी उनकी जो भी सुनवाई होगी, जो भी डेट मिलेगी वो इलाहाबाद से होगी, इतना तो सभी लोग जानते ही हैं। और उधर मालती के पापा को, मालती के पापा की एक कॉल रिकॉर्डिंग जो है उनका वायरल हो रहा है, जिसमें मालती के पापा को धमकी दी जा रही, उन्होंने रिकॉर्ड किया है, उसमें साफ साफ बताया उन्हें धमकी दी जा रही जान से मारने की, कि इनको जान से हटा दिया जाए, इनको हटा दिया जाए तो केस का जो केस चल रहा है ये रफा दफा हो जाएगा ऐसा। तो दोस्तों यहाँ बात करते हैं विष्णु राज की। तो दोस्तों एक विष्णु राज का कॉल रिकॉर्डिंग भी, जो कि विष्णु राज जेल में है और जेल में रहते हुए जो पुलिस वाले जो मतलब प्रशासन जो पूछताछ करती है, जिसमें विष्णु राज का एक वीडियो, बहुत वीडियो क्या ऑडियो है वो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें विष्णु राज पूरी सच्चाई बताते। विष्णु राज ये बताते हैं कि जब मालती जब मालती की वो शादी करवाए थे, सब लोग कहते थे विष्णु राज कैसा है, अपनी बीबी की शादी करवा दी, अपनी बीबी की शादी करवा दी, अपनी बीबी की। बल्कि विष्णु राज कह रहे थे कौन सा ऐसा आदमी होगा, कौन सा ऐसा मर्द होगा जो अपनी वाइफ की शादी किसी और मर्द के साथ करवाएगा, यानी अपनी बीबी की शादी किसी और आदमी से कौन करवा सकता, कोई नहीं। वैसे विष्णु राज ने भी यही कहा कि मैं भी नहीं करवाना चाहता था, बल्कि मालती ने उसके ऊपर आरोप बाद में लगाए थे कि तुमने पांच हजार रुपए दे के जबरदस्ती ये शादी करवाई थी। मगर दोस्तों आ, उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है, विष्णु राज का ऑडियो, सॉरी ऑडियो उनका वायरल हो रहा है। विष्णु राज ने उसमें साफो साफ बताया है कि मालती ने कहा कि मुझे मेरी शादी अर्जुन वर्मा के साथ करवा दो, नहीं तो मैं कुछ कर लूँगी और मैं कुछ कर लूँगी तो तुम कैसे रहोगे, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ अर्जुन वर्मा चाहिए। तो मैं और उस दिन अगर मैं शादी ना करवाता तो मालती पहले ही, जो एक महीना बाद हुआ, वो मालती पहले ही कर डालती, वो कह रही थी कि मैं कुछ कर लूंगी। तो मालती से उसने पूछा कि मालती ऐसा क्या तुमने देखा अर्जुन वर्मा को जो मुझ में नहीं? तो उसने बताया पता नहीं क्या अर्जुन को जब से मैंने देखा सिर्फ अर्जुन ही दिखते हैं मुझे और कुछ नहीं, मुझे अर्जुन से शादी करवा दो। तो अर्जुन से वो शादी करवा दी। और जब मालती जब गायब थी, गोरखपुरी भौजी के पास जब गई थी, तो वो कह रहा था कि अगर मालती मेरे पास आती तो मैं उसको समझाता, उसके साथ रहता और उससे प्यार से बातें करता। तो गोरखपुरी भौजी को सब पता था, वो गोरखपुरी भौजी के पास गया था। गोरखपुरी भौजी हमारे ऊपर केस करना, तभी केस करवाई थी और फिर उसके बाद वो साथ में राहुल के ऊपर भी दो दो तीन धाराएं, दो धाराएं शायद लगवाई थी। ऐसा वीडियो में सुनने को आ रहा है जो ऑडियो है। और उसमें उसने साफ साफ ये भी बताया जेल में रहते हुए कि जो मालती है, मालती का जब केस, जब उस दिन क्या हुआ था थाने में, गोरखपुरी भौजी भी आई थी और अर्जुन वर्मा सब कुछ आया था। तो मालती ने कहा था कि ठीक है मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, मगर एक शर्त में, तुम अर्जुन वर्मा को कुछ नहीं करोगे। क्योंकि उस समय ये चाह रहा था विष्णु कि अर्जुन वर्मा के ऊपर केस हो, अर्जुन वर्मा को मतलब बंद किया जाए, उसके ऊपर केस किया जाए। मगर मालती ने कहा मैं तुम्हारे साथ एक शर्त में समझौता करूंगी, जब तुम अर्जुन वर्मा को कुछ नहीं करोगे तब मैं तुम तुम्हारे साथ समझौता करूंगी। तो भी उसी दिन जब ये थी साथ में गोरखपुरी भौजी थी, तो जब थाने में जाके वहां पे इन लोगों के बीच में समझौता हुआ था प्रशासन के सामने, समझौता में यही कहा गया था और उसमें साफ साफ लिखा गया था कि अगर मालती को कुछ होता है तो इसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ विष्णु राज होंगे, और ना कि इसमें अर्जुन वर्मा के बारे में कुछ कहा गया था और न किसी और के बारे में कहा गया था। तो विष्णु तो फिर उसके बाद जब मालती अपने घर चली जाती, अपने नैहर चली जाती और विष्णु राज अपने घर आ जाते, तो उसी भी मतलब एक रात बीती। तो ये रात को विष्णु राज मालती के पास कॉल करते हैं और बोलते हैं मालती तुम आ जाओ, हम तुमको समझाएंगे, हम लोग कुछ भी है हम अब भी तुम्हें अपनाने के लिए तैयार हैं। विष्णु राज का कहना था कौन ऐसा पति होता जिसकी पत्नी किसी दूसरे के साथ गई हो। वो खुद कह रही हूँ कि मेरी जिंदगी यही है, मुझे पता नहीं अर्जुन ने क्या करवा दिया, मुझे सिर्फ अर्जुन चाहिए और कुछ नहीं।
उसके बावजूद भी मैं मालती को अपने साथ रखने के लिए तैयार था। कहे फिर उसके बाद जब मैंने कॉल किया तो कॉल उसका भाई जो है मालती का भाई निरहू उठाया था। निरहू ने पहले मेरी बात हुई तो उसने बताया नहीं, मालती नहीं आएगी और फिर उसने बाद में कहा कि ठीक है अच्छा तुम आ जाओ। हाँ मालती अभी गाली दे रही थी, बोल रही थी तुम, क्योंकि मालती को जब हम समझा रहे थे तो बोल रही थी अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं अब कुछ कर लूँगी अपने आप को और तुम्हें भी फंसा दूँगी। तो वो जो है विष्णु राज ने ऐसा, विष्णु राज से ऐसा उसका मालती का भाई कहा। जब मालती का भाई ऐसा कहा तो विष्णु राज ने कहा, ठीक है, मैं मालती को लेके आऊँगा, हमारा एक बेटा है, हम दोनों लोग आपस में झगड़ा करते थे, लड़ते थे, झगड़ते थे, मगर हमेशा फिर एक हो जाते थे, हमें विश्वास है हम और मालती एक हो जाएँगे। फिर वो मालती को लेने जाता है। अच्छा कैसे भी करके मालती पहले आने को नहीं तैयार होती है, कहता है, फिर उसको समझाता, ठीक है। मालती का बार बार यही क्वेश्चन रहता, तुम अर्जुन के साथ कुछ नहीं करोगे, तुम अर्जुन को कुछ भी नहीं कहोगे और अर्जुन को इस केस में कुछ लेना देना नहीं, अर्जुन को कुछ भी नहीं करोगे, नहीं तो मैं ये कर लूँगी। और मालती का मतलब डायरेक्ट यही बोला। तो विष्णुराज ने कहा, ठीक है, मैं अर्जुन के ऊपर ना केस करूँगा ना कुछ करूँगा, मगर तुम चलो घर। तो मालती घर चली आती उनके साथ में और मालती का बिहेवियर इस तरह था, वो कह रहा था कि मुझे क्या पता था कि मालती ऐसा कर लेंगी। और कह रहा लगातार गोरखपुरी भौजी जी से बात हो रही थी और मालती की जो बात है वो अर्जुन वर्मा से भी हो रही थी। तो ये सारे सबूत जो है, सारी रिकॉर्डिंग जो हो रही, अभी इसकी कुछ पुष्टि नहीं की जा सकती है कि सही है कि गलत, मगर इस समय यूट्यूब पर वायरल चल रही, जो कि मैंने भी देखा, मैंने कहा चलो आप लोगों को भी बताती हूँ। तो इतने सारी बातें विष्णु राज ने बताई है। जेल में जो प्रशासन के लोग हैं उनसे पूछताछ कर रहे हैं, उनसे उन्होंने बताया। फिलहाल आपको बता दें कि जो विष्णु राज का केस है वो इलाहाबाद चला गया, हाई कोर्ट में है। अब हाई कोर्ट में आगे की क्या सुनवाई होती है, चंदा भाभी का कहना है कि बहुत जल्द विष्णु हम लोगों के बीच में होंगे। अच्छा दोस्तों, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहती हूँ, कितने लोग चाहते हैं कि विष्णु राज हम लोगों के बीच में हो और कितने लोग चाहते हैं कि विष्णु राज ही गुनाह? विष्णु राज बार बार यही बात कह रहा है कि कौन सा ऐसा पति होगा जो अपनी पत्नी की शादी किसी गैर मर्द से करवाएगा। मैंने तो इस वजह से करवाया था जो मालती ने उसके ऊपर लगाया कि पाँच हजार रुपए दे के मेरी शादी करवाए थे, तो ये सरासर गलत है। और मालती बार बार यही कह रही थी, कहे मालती इतना खुश थी, मालती से मैं यही पूछता था कि मुझ में क्या कमी है जो तुम उसके साथ जा रही हो।
कालू के साथ। तो मालती ने यही कहा कि पता नहीं जब से अर्जुन वर्मा मुझे दिखे हैं, मुझमें पता नहीं ऐसा क्या हो गया कि मुझे अर्जुन वर्मा के सिवाय कुछ नहीं दिखता। अगर वो नहीं मिलेगा तो मैं कुछ कर लूँगी। तो दोस्तों, कहा जा रहा है कि मालती की जैसे हम लोगों ने मालती की वीडियो देखी जब शादी होने के बाद तो जो आज बात कहा विष्णु राज कह रहे हैं तो मालती ने कहीं ना कहीं एक एक दो वीडियो उनकी थी, आप लोग जाइएगा, देखिएगा लगभग वो वीडियो को, जिसमें मालती ने ये साफ़ साफ़ कहा था कि मैं अब विष्णु राज के साथ नहीं जाऊँगी, मैं मरना पसंद करूँगी, मगर विष्णु राज के साथ नहीं रहूँगी, क्योंकि विष्णु राज ने जो बदनाम किया वो मैं करके रहूँगी। और रही बात अर्जुन वर्मा से तो अर्जुन वर्मा शादीशुदा है, इससे कोई फ़र्क नहीं है। अर्जुन वर्मा की एक वाइफ है, मैं भी रहूँगी, मैं और अर्जुन दोनों लोग वीडियो से कमाएँगे और एक रोटी है तो उसमें आधी आधी रोटी दोनों लोग खाएँगे। ये बोल मालती चौहान के थे, उस वीडियो को आप लोग उठा के देखिए जाके तो आप लोगों को पता चलेगा। और जैसे कई लोग जैसे इंटरव्यू लेने जाते थे, जब मालती यानी विष्णु राज के यहाँ नहीं आई थी तो लोग वाह कहते थे तो मालती कहती थी कि हाँ पहले मैंने भैया बनाया था, फिर मुझसे प्यार हो गया, प्यार है कब किससे हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। ऐसे मालती के बोल बचन थे। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से ये बोलना चाहती हूँ, पहले आप लोग ही बताइएगा कि अगर ये सारी बातें सच हैं तो इसमें विष्णु राज को फंसाया जा रहा क्योंकि अभी इस बात की कोई पुष्टि नहीं हुई है कि ये रिकॉर्डिंग सही है कि गलत है, विष्णु सही बोल रहा है या गलत। इसका फैसला हम और आप नहीं कर सकते हैं, प्रशासन कर सकती है, कोर्ट से क्या आर्डर होता है वो हो। हाँ तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि विष्णु राज को जेल के बाहर आना चाहिए या नहीं। अगर विष्णु राज के साथ इतना बड़ा साजिश हुआ है तो विष्णु राज को इंसाफ मिलना चाहिए और मालती के गुनाहगारों को कड़ी सी कड़ी सजा मिलनी चाहिए। और दोस्तों, इसमें तो विष्णु राज का कहना है कि इसमें गोरखपुरी भौजी का पूरा हाथ है। फ़िलहाल कितने लोगों को लगता है कि भाभी का हाथ नहीं। मैं भी जानती हूँ कि मुझे तो नहीं लगता कि भाभी का इसमें हाथ है। विष्णु राज क्या पता, क्योंकि जब हर कोई कहते हैं ना, हर कोई गुनहगार कभी ये नहीं कहता हाँ मैंने ये गुनाह किया है। तो वैसे भी हो सकता विष्णु राज की कोई मनगढ़ंत कहानी हो। फ़िलहाल दोस्तों, इस वीडियो को यहीं करती बंद और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि विष्णु राज के साथ अगर ये हुआ है, अगर विष्णु राज सच बोल रहा है तो गलत हुआ है और विष्णु राज अगर सच्चा है तो उसे इंसाफ मिलना चाहिए और मालती के गुनहगारों को कड़ी सी कड़ी सजा मिलनी चाहिए। और कितने लोगों ने ये वीडियो देखा है जिसमें मालती के पापा को धमकी मिल रही उनको जान से मारने की। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं करती बंद और कल मिलती हूँ अच्छे से वीडियो में। तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखें, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, हँसते रहे, मुस्कुराते।